बॉलिवूर एक्टर राजकुमार राव की अपकमिंग फिल्म श्रीकांद के गाने पापा कहते हैं कि लॉच पर बॉलिवूड सूपस्टार आमिर खान स्पेशल गेस्ट बन के पहुंच रहे थे इस फिल्म में राजकुमार दृष्टि माधित बॉलन की भुमिका निभा रहे हैं इस इवन्ट पर बॉलिवूड सूपस्टार की 1988 की फिल्म कयामत से कयामत तक के सूपर हिट ट्रैक को नई तरीके से मंच पर परफॉर्म किया तो आमिर खान इसे देख के भावुक होते नजल आए हैं सोजल मीडिया पर वाइरल वीडियो में आप देख सकते हैं कि आमिर खान बैंड के परफॉर्मेंस की दारान तालिया बजा रहे हैं उनके चहरे को देखकर साफ कहा जा सकता है कि उन्होंने अपने आंसूओं को रोका हुआ था उन्होंने पापा कहते हैं कि इस नए वर्जिन को काफी जादा एंजॉय किया वहीं दूसरी तरफ राजकुमार राव भी बैठे हुए इस गाने को काफी जादा एंजॉय करते नजर आए हैं वो जूमते हुए इस गाने को गा भी रहे थे आमिर खान और राजकुमार राव के साथ फ्रीकान बोला को भी बैठे हुए देखा गया इस गाने के launch की दौरान एक और वीडियो वारल हो रहा है, जुसमें senior journalist और film trend expert कोमल नहाटा को emotional होकर रोते हुए देखा जा सकता है ऐसे में आमिर खान कहते हैं, ऐसा कम होता है, कोमल कम ही भावुक होते हैं इसके बाद आमिर खान कहते हैं, कोमल एक दफा मैंने शुरू किया तो बंद नहीं होता, समाल के इसके बाद भावुक जर्नलिस्ट कोमल नहाटा कहते हैं If an event based around a film can make somebody cry so much, I can't imagine what the film will be without seeing the film, I promise, I've just sms'd, I've just sent an sms to one of my exhibitor friends book Shrikant everywhere, I just finished doing that फिल्म श्रीकांत आ रहा है, सबकी आँखे खोलने के ट्रेलर को इंडस्ट्री से काफी ज़्यादा तारीफे मिली है अरजुन कपूर, राले भाटर, जवानवी कपूर सहित कई अन्य स्टार्स ने राजकुमर राओ को उनके जबर्दस प्रदर्शन के लिए बधाईयां दी है